नमस्कार स्वागत है साहितिक जरो का चैनल पर आज हम करेंगे गजानन माधव मुक्तिबोद की कवीता अंधेरे में ये एक लंबी कवीता है जो चांद का मुँ टेड़ा है नामक कवीता संग्रे में संकलित है तो आईए देखते हैं इस कवीता को अलग-अलग भागों में बांट कर मैं आपको करवा रही हूँ क्योंकि एक लंबी कवीता है आज हम इसका भाग साथ करेंगी तो आईए देखते हैं यहाँ पर कवी क्या कहते हैं खोहों सी गलियों के अंधेरे में एक और मैं थक बैठ गया खोहों यानि गुफाओं के समान जो गलियां हैं और वो कैसी हैं अंधियारी हैं ऐसे मैं थक कर बैठ गया और सोचने विचार करने लगा अंधेरे में डूबे मकानों के छपरों के पार से रोने की पतली सी आवाज सुने में कांप रही कांप रही तूर तक चारों तरफ अंधेरा है इस अंधेरे में जो मकान है उनको उनके छपरों के पार से छपर क्या है जो घास फूसके बने हैं रोने की पतली सी आवाज कवी को आती है, जो सूने पन में एक हलचल उत्पन करती है, एक कमप कमपी उत्पन करती है, करहाओं की लहरों में पाशव प्रकृत, जो करहाटे उत्थ रही थी, उनकी ध्वनियों में, उनकी लहरों की ध्वनियों में, किसकी आवाज थी, पाशव यानि पशु किसी पशु प्रकृत की या किसी पाशु की वो आवाज थी यानि यहां पर क्या है पाशव यानि पाशु की आवाज थी वेदना भ्यानक थर्थरा रही है वेदना यानि पीड़ा भ्यानक है जो कमपा रही है उस किसमे उस आवाज में मैं उससे सुनने का करता ह मैं उसे सुनने का प्रयास करता हूँ लेकिन तभी देखता क्या हूँ तभी उसे क्या दिखाई देता है सामने मेरे सर्दी में बोरे को ओड़ कर कोई एक अपने हात पैर समेटे कांप रहा हिल रहा वह मर जाएगा कभी खुद के सामने ही देखता है कि कोई है जो थंड में बोरे को ओड़ कर बोरा क्या है जो जूट का बना हुआ बैग या बोरा जिसको कहते हैं बड़ी बोरी उसको उसने ओड़ रखा है और अपने हात पैर उसमें ढखने का प्रयास कर रहा है लेकिन वो कांप रहा है हिल रहा है कंप कंपे के कारण उसका शरीर हिल रहा है कभी को लगता है कि वो मर जाएगा क्योंकि इतनी सर्दी उसे लग रही है इतने में वह सिर खोलता है सहसा अचानक वो अपना सिर खोलता है बाहर देखता है उसके बाल बिखरते हैं दिखते हैं कान की फिर मूँ खोलता है वह कुछ बुदबुदा रहा है जैसे उसके बिखरे हुए बाल है फिर दिखाई देता है उसके कान दिखते हैं और जब उसका चेहरा दिखता है तो लगता है कि वो अपना मूँ खोल रहा है कुछ कहने के लिए किन्तु मैं सुनता ही नहीं लेकिन कभी कहता है कि मैं उसकी बात को सुन ही नहीं रहा हूँ ध्यान से देखता हूँ वह कोई परीचित तभी कभी का ध्यान उसके चेहरे पर जाता है तो उसे लगता है कि वो कोई जानकार है जिसे खूब देखा था निर्खा था कई बार कि जिसको मैंने बहुत बार देखा परखा था पर पाया नहीं था लेकिन मैं उसे प्राप्त नहीं कर पाया था मैं उसे मिल नहीं पाया था अरे हां वह तो विचार उचते ही दब गई वो कौन है ये विचार कवी के मन में आया लेकिन तभी उसका विचार जहां था वही रु गांधी जी का इस तरह पंगु यानि ऐसा है अपाहिच हैरानी होती है कभी को, नहीं नहीं वे जाच परताल रूप बदल करते हैं चुक्चाप कि नहीं वो शायद जाच परताल करने आए हैं किसकी समाज की और कैसे अपना रूप बदल कर यानि अपना वेश बदल कर शुरा शायद ऐसा ही कुछ है, तो यहाँ पर कौन सा अलंकार है, उप्मा अलंकार है, ध्यान अखें, अंधेरे सी शाही में दूबे हुए देव को सम्मुख पाकर, देव कौन है, जो गांधी जी है, महापुरुष या देव, चारोल बिखरे हुए अंधेरे में, उनका चेहरा कर, मैं अती दीन हो जाता हूँ, पास की बिजली का चटका कहता है, कि मेरी स्थिती कैसी हो जाती है, दैनिय हो जाती है, तभी लगता है कि पास में एक बिजली का चटका, जैसे कवी को लगा, और वो बिजली का चटका क्या कहता है, भाग जा, हट जा, हम हैं, गुजर गए जमाने के चहरे आगे तु बढ़ जा और वो बिजली का जटका किस से लगता है जो सामने देव खड़े हैं और वो क्या कहते हैं चला जा यहां से, हट जा मारग से हम तो बीते हुए इस जमाने की बाते बन गए है चहरे यानि हब हमारा जमाना बीत गया है तु आगे बढ़ जा कहने का भाव क्या है कि गांधिवादी विचारों का समय चला गया है इसलिए तु हमें पीछे छोड़ और जमाने के साथ चल और आगे बढ़ जा किन्तु मैं देखा किया उस मुख को गंभीर द्रड़ता की सलवटे वैसे ही शब्दों में गुरुता लेकिन कभी कहते हैं कि मैंने देखा उस मुख को उस चहरे को उस चहरे पर गंभीर द्रड़ता की सलवटे गंभीर यानि गहरे अनुभव की सलवटे या द्रड़ता का भाव उनके चहरे पर दिखाई दे रहा था और उनके शब्दों में क्या था गुरूता थी यानि कि उनके शब्दों में गंभीरता थी यानि शब्द भाव से परिपूर्ण थे वे कह रहे हैं दुनिया ने कच्रे का धेर की जिस पर दानों को चुगने चड़ा हुआ कोई भी कुकुट कोई भी मुर्गा यदि बांग दे उठे जोरदार बन जाए मसीहा कि वो क्या कह रहे हैं उनके भारी भारी शब्द या अगंभीर शब्द क्या कहते हैं कि ये दुनिया ये समाज कच्रे का धेर नहीं है जिस पर कोई भी कुकुट या कोई भी मुर्गा चड़ कर बांग दे तो वो मसीहा बन जाएगा अर्थात जो ये समाज है ये कच्रे के धेर के समान नहीं है कोई भी जन्नायक बनने के लिए उस पर खड़ा होकर एक भाशन दे दे तो वो जन्नायक नहीं बन सकता जन्नायक बनने के लिए उसे जन्ता के साथ चलना होगा जन्ता के विचारों को अपनाना होगा जन्ता के दुख दर्द को समझना होगा तभी वो जन्नायक बन सकता है वे कह रही हैं मिट्टी के लोंदे में किरगिले कनकन गुण है कि मिट्टी के लोंदे में, जिस प्रकार उसके प्रतेक कनकन में, मिट्टी के लोंदे में किसके गुण होते हैं, उसी के, यानि मिट्टी का ही कनकन उसमें समाया रहता है, जनता के गुणों से ही संभव है, किस में समाज में, जनता में समाज किस से बनेगा, जनता के गुणो होता है भावी का उद्वव गंभीर शब्द वे और आगे बढ़ गई भावी यानि आने वाले नए समय का उद्वव ऐसा गंभीर शब्दों के माध्यम से उन्होंने कहा और वे आगे बढ़ गई जाने क्या कहे गई ना जाने वो क्या कहना चाते थे मैं अति उद्विगन य मेरे सामने उठ खड़ा हुआ, मूर्ती की ठटरी और वो मूर्ती बन कर मेरे सामने खड़े थे, उस पर क्या था, नाक पर चश्मा था, हाथ में उनके डंडा था, कंधे पर बोरा था, ये बोरा कौन सा है, जिस बोरे से उन्होंने अपने शरीर को ढख रखा था, लेकिन उनक कोन है, गांधी जी के विचार है, जो उनके हाथ में है, मुस्कुरा उस द्यूति पुरुष ने कहा, तब तब उस परकाशित, द्यूति पुरुष यानि जो परकाशवान है, जो भाव से परिपूर्ण पुरुष है, गांधी जी, उन्होंने कहा, मेरे पास चुप- विचारों का ब्रती कोन है बालक है संभालना इसको सुरक्षित रखना कि ये मेरा बालक है ये मेरे विचार है तुम इसे संभालना इसे सुरक्षित रखना मैं कुछ कहने को होता हूँ कभी कहता है कि मैं कुछ कहने के लिए तत्पर हूँ इतने में वहाँ पर कहीं कोई नहीं चारों और बहुत गहरा, अकेला, सन्नाटा और अंधिरा फैल जाता है, बालक लिप्टा है, मेरे इस गले से चुपचाप, तभी कवी को अन्भव होता है कि वो बालक रूपी जो विचार है, वो कवी के गले से चुपचाप चिपका हुआ है, लिप्टा हुआ है, छाती से कं अंधे से जैसे आकर चिपक गया है, आकाश यानि उमीद संभावना और वो यहां पर कहना चाते हैं कि वो कैसे, उसी के साथ वो आकर जैसे चिपक गया है, स्पर्ष है सुकुमार प्यारा सा कोमल, उसका स्पर्ष कैसा है, बहुत ही प्यार से भरा हुआ और कोमलता किन्तु है भार का गंभीर अनुभव लेकिन कवी को उसका बहुत अधिक भार अनुभव होता है भावी की गंद और दूरियां अंधेरी भावी यानि भविश्य की सुगंद उसमें भरी हुई है लेकिन वो दूरियां अंधियारे से भरी हुई है आकाशी तारों को एक साथ दिये हुए मैं चला जा रहा हूं मैं जैसे जैसे आगे बढ़ रहा हूं मुझे लगता है कि आस्मान के सितारे भी मेरे साथ आगे बढ़ रहे हैं घुस्ता ही जाता हूं फासलों की खोहों की तहों में मैं घुस्ता चला जा रहा हूं उन दूरियों की अंधेरी गुफाओं म सैसा रो उठा कंधे पर वह शिशू और अचानक से वो बालक जो गांधी जी ने मुझे दिया था यानि गांधी जी के विचारों का प्रतीक जो शिशू है वह अचानक से रो उठता है अरे अरे वह स्वर अतीश्य परीचित लेकिन तभी कभी को लगता है कि ये आवाज तो बहुत जादा परीचित है यानि मैं इसे जानता हूँ पहले भी कई बार कहीं तो सुना था इसे तो मैं पहले भी सुन चुका हूँ उसमें तो एक स्फोट है एक भनी है एक शोब का भाव है गहरी है शिकायत और उसके रोने में क्या है एक शिकायत भरी हुई है त्रोद भ दोनों फिर कहीं नहीं रह सकेंगे, क्योंकि अब गाधी जी के विचारों का समाज के लोग कोई महतु नहीं समझते हैं, तो अगर ये विचार किसी ने सुने, तो वो हम दोनों को मारेगा या हमारा विरोध करेगा, मैं पुछकारता हूं, मैं उसे चुप करवाने की कोशिश करता हूं, बहुत दुलार भी देता हूं, समझाने के लिए मैं तब गाता हूं गाने, अधूरी लोरी ही होटों से फूटती है, उसको चुप करवाने के लिए मैं आधी अधूरी लोरी अपने होटों से गुनगुनाने लगता हूं, फूटती है, यानि गाई जाती है, मैं चुप करने की जितनी भी करता हूँ कोशिश कवी कहता है कि मैं उस बालक को विचार रूपी बालक को चुप कराने की जितनी भी कोशिश करता हूँ और चीखता है क्रोध से लगाता है वो और जादा चीखता है गुसे से गरम गरम अश्रू टपकते हैं मुझ पर उसकी उसके रोने से जिसको नै मैं जीवन में कर पाया कि ये तो वो काम कर रहा है जो काम मैं आज तक जीवन भर नहीं कर पाया वहे वो बाते कह रहा है रो रो कर मैं शिशु पीठ थप थपा रहा हूं कोम सी बाते कह रहा है यानि वो विचार जो मेरे अंतरमन में थे जो क्रांती क के विचार थे जिनको मैं समाज तक नहीं पहुंचा पाया वही क्रांती के विचार ये शिशु रो रोकर समाज के लोगों तक पहुंचा रहा है यानि मेरी अंतरमन की आवाज शिशु बन गया है और मैं उसकी पीट थपतपा रहा हूं आत्मा गिली है मेरी आत्मा भीग रही है पैर आगे बढ़ रहे हैं मन आगे जा रहा है दूबता हूँ मैं किसी भितरी सोच में मेरे पैर आगे बढ़ रहे हैं मेरा मन खुश है और वो आगे के बारे में सोच रहा है तभी मैं डूब जाता हूँ अपने मन की किसी गहरी सोच में या विचार में हरदे की थाल में र रक्त का तालाब है लाल रंग से युक्त रक्त भरा हुआ है यानि तालाब भरा हुआ है और उस रक्त में क्या है द्यूतिमान मनिया है चमक्ती हुई मनिया उसमें है मनिया क्या है कभी के अंतरमन के विचार है रुधीर से फूट रही लाल लाल किरने और उस तालाब के रक् पन हो रही हैं अनभव रक्त में डूबे हैं संकल्प और अनभव से भरे इस रक्त में मेरे संकल्प मेरे विचार डूबे हुए हैं जो मणियों के समान चमक रहे हैं और ये संकल्प चलते हैं साथ-साथ ये संकल्प मेरे साथ-साथ चल रहे हैं उन अंधियारी गलियों में ज नहीं है वह शिशु चला गया जाने कहां कभी कहता है कि वो बालक जो गांधी जी ने मुझे दिया था या वो गांधी के विचार रूपी जो बालक है विचारों का प्रतीक जो बालक है वो ना जाने कहां चला गया और अब उसके ही स्थान पर मात्र है सूरज मुखी फूल ग उच्छे आ गये हैं। दरवाजा खुला हुआ देखता है। कभी आगे बढ़ता है, कभी अब माहूल उसे अच्छा लग रहा है। इतने में कभी देखता है कि सामने एक गली आ गई है। वहाँ पर किसी घर का दरवाजा खुला हुआ देखता है। जीना है अंधिरा, जीना यानि सीडिया, उन पर क्या है अंधिरा है, कहीं कोई टिबरी सी टिम्टिमा रही है, टिबरी यानि मिट्टी के दिपक के समान कहीं कोई उसे जलती वी लो दिखाई दे रही है, मैं बढ़ रहा हूँ, कंदों पर फूलों के लंबे वे गुच्छे, क्या हुआ, कहां गई, अचानक से वे गुच्छे गाइब हो गई, कंदे क्यों वजन से दुख रहे सैसा, कभी को लगता है, उसके कंदों पर भार आ गया है, और उसके कंदे दुख रहे हैं, ओहो, बंदूक आ गई, वाह, वजन्दार राइफल, भई खूब, कभी को क्या ल भार है, खुला हुआ कमरा, सामली हवा है, जांकते हैं खिडिकियों में, में से दूर अंधेरे में टंके हुए सितारे, कमरा खुला है, हलके अंधेरे में हवा बह रही है, यानि हवा सामली है, और वो देखता है कि खुली हुई खिडिकियों से अंधेरे में टिम्टिबात पर कोई पसर कर लेटा हुआ है उसने बाहें फैला रख़ी है और नहीं ओगी है आखिर वहां मैं उस जन पर फैल लाता तोर्च की यह है क्या तभी मैंने उस व्यक्ति पर परकाश कभी उस व्यक्ति पर अपनी तोर्च से परकाश डालता है और क्या देखता है खून भरे बाल में उलज़ा है चेहरा कि उसका चेहरा उलज़ा हुआ है किस से खून से भरे गालों से उसकी बोहूं के बीच में गोली का सुराग है गोली का निशान है खून का परदा गालों पर फैला और गालों पर इस परकार खून फैला हुआ है जैसे कि कोई परदा गिरा दिया गया हो होटों पर सुखी है कथई धारा और उसके होटों पर कथई रंकी धारा जैसे आकर सूख गई है उसका चश्मा फूटा हुआ है नाख है सीथी और ये व्यक्ति कोन है हम चश्मा से अंदाजा लगा सकते हैं कि व्यक्ति गांधी जी है ओ फो कभी को अफसोस होता है एकांत प् प्रिय है और मैं इसे जानता हूं वही हां सच्चाई थी सिरफ एक एहसास वह कलाकार था कि ये तो वो है जो सत्य था और ये एक एहसास मातर था क्योंकि वो एक कलाकार था यहां पर वो गांधी जी की बात कर रहा है गांधी जी गिरे पड़े हैं जो मृत व्यक्ति है वो गा हम कोई भी एहमियत नहीं देते इसलिए कवी यहां पर कहना चाता है कि उनको देखकर कवी अफसोस व्यक्त करता है कि यह एक एकांद प्रिये व्यक्ति और यह कवी का परीचित है कवी से अच्छी प्रकार से जानता है यानि यह महत्मा गांधी है जिनके पास क्या था केवल और केवल सच्चाई थी यही एक एशास है यानि वो सच्छमुच के कलाकार हैं गलियों के अंधेरे का हर्दे का हर्दे में भार था पर कारेक शमता से वन्चित व्यक्ति कि यह वह व्यक्ति है जो हमेशन सत्त बोलता था उसके हर्दे में गलियों में फैले हुए अंदकार का बीज भरा हुआ था कि चारों जो अंधिरा था उसका भार वो अपने हर्दे पर अंधिरे से तात्परे क्या है जो अराजकता है जो भरस्टाचार है जो सामाजी कुरीतियां है उसका उसके हर्दे पर भार था बोज था क्योंकि वो क्या जन कल्यान वो कारेक्षमता से वंचित व्यक्ति चलता था अपना संग अस्तितव यानि बिना किसी संगती के उसका एक अपना अलग अस्तितव था और वो चलता था सू कुमार मानविये हरद्यों के अपने सूचितर विश्व के मातर्थे सपने सू कुमार मानविये हरद्यों यानि कवी यहाँ पर क्या कहना चाते हैं कि उसके मन में कैसा भाव था जन कल्यान की भावना को लेकर वो अकेला अस्तितो बचाए हुए था या अकेला व्यक्ति अपना वो कारिया कर रहा था उसके भीतर जो भाव थे वो सुकुमारता के भाव थे मानविये हर्देओं या मानवता के लिए अच्छे या विश्व कल्यान के भाव उसके भीतर थे ऐसी कोमल भावनाई उसमें थी जिसमें सूचितर विश्व यानि पवितर विश्व के सपने थे जो इश्विश्व कल्यान के पावन सपने देखा करता था ऐसे भाव उस व्यक्ति पर दिखाई दे रहे थे या ये वही व्यक्ति था कोन जो गांधी जीवनानभव जो हलचल करता था रहे रहे दिल में कि यहां पर क्या कहना चाते हैं कि जो स्वपन ग्यान वे जीवन के अनुभव से मिलकर बना था वो बार बार रहे रहे कर दिल में एक नई हलचल उत्पन कर रहा था किसी को भी दे नहीं पाया था वहे तो वो अपना ग्यान अपने जीवन का अनुभव किसी को भी समर्पित न रहा था वो अभी किसी दूसरे व्यक्ति को सोंप भी नहीं पाए थे शुन्य के जल में डूब गया नीरव और वो ऐसे बिना किसी शोर के बिना किसी ध्वनी के ऐसे डूब गया जैसे शांत जल में कुछ डूब जाता है हो नहीं पाया उसका उपयोग उसका कि उनके विचार कोई एक विचार कोई एक व्यक्ति ना जाने वो क्या कर गुजरा संदेहास्पद समझा गया कि गांधी जी को क्या समझा गया संदे शंका के घेरे में रखा गया संदेहास्पद समझा गया और मारा गया वह बधिकों के हातों यानि हत्यारों के हातों उसकी हत्या कर दी गई वो मुक्ति पाना चाहता था, उसके मन में प्रेम का भाव था, मुक्ति के परियास यतनों के साथ वो निरंतर लगा हुआ था, यानि वो मुक्ति को प्राप्त करने की इच्छा, मुक्ति किस से, जो हमारे यहां पर, जो हम जीवन जी रहे थे, किसका गुलामी का, उस गुलाम भाव स्थभावना भाइचारे का भाव उसके मन में था और nirantar वो इसी भाव का परचार परसार का यतन कर रहा था वो सबका प्यारा अपने में द्यूतिमान यानि उसके चहरे पर एक अलग ही चमक थी उसका अपना एक दिप्त चहरा था या उसके अपने विचारों की एक अलग ही चमक थी उनका योंवद हुआ और संसार में ऐसे व्यक्ति को इस प्रकार की बिरित्यू प्राप्त हुई या ऐसे उनका वद कर दिया गया मर गया एक युग और केवल वो एक व्यक्ति विशेश नहीं गया बलकि उसके साथ एक युग की समापती हो गई मर गया एक जीवन आदर्श कि वो जीवन का एक आदर्श था जिसको मार दिया गया इतने में मुझे को ही चिड़ाता है कोई कवी कहते हैं कि इतने में मुझे किसी के चिड़ाने का एसास होता है कि कोई मुझे चिड़ा रहा है स्वाल है मैं क्या करता था अब तक और क्या स्वाल मेरे सामने खड़ा कर रहा है कि मैं अब तक क्या कर रहा था मैंने अपने जीवन में अब तक क्या करे किया है भागता फिरता था सब और कि मैं तो अब तक अपने जीवन में इधर उधर भाग ही रहा था तो उमीद करते हूं कि कवीता आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही है इस इन पंक्तियों में कवी अपने अंतर्मन के साथ साथ गांधी जी की विचारधारा का यहां पर समायोजन कर रहे हैं कि जनता के कल्यान के लिए गांधी जी ने किस परकार अपना बलिदान दे दिया और आज वही गांधी जी किस परकार हर गली चोराहे पर हमें मरे हुए नजर आते हैं यानि उनका वद्ध कर दिया गया है कहने का भाव क्या है कि गांधी जी के विचारों की हत्या कर दी गई है गांधी जी के विचारों को खंडित कर दिया गया है और वो उनकी समापती उनके विचारों की समापती एक यूग के समापत होने के बराबर है तो यहां पर कभी बताना चाहते हैं कि समाज में कितना परिवर्तन आ गया है, समाज का कल्यान, जनता का कल्यान यहां पर सर्वो परी नहीं है, बलकि स्वार्थ की प्रवर्ती, भरस्टाचार की जो धोंग, आडंबर, इस तरह के जो भाव हैं वो हमारे समाज में व्यापत हो झाल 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 झाल